नहीं अपन कई लोग बताते हैं कि भाई इस कुओं के अंदर प्रेत आत्मा का वास हो सकता है।
हम्म।
कई लोगों की यहाँ इसमें आकर कुएं में गिरने से कई लोगों की मृत्यु भी हुई है।
बताया नीचे पूरा बांगड़सर गांव में समंदर पे तैर रहा है।
हाँ, ऐसा ही बताया था कि भाई नीचे खोखली जगह है और काफ़ी पानी है और काफ़ी सुरंगें भी हो रखी है पानी के वेग के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अंदर से तेज़ी से पानी आ रहा है। बाबा ने उन्होंने जो तैराक थे उनका नाम तो पूरा पता नहीं है, उसके आगे फ़कीर लगाते हैं, पोकरण के हैं।
हम्म। हम्म।
उन्होंने ऐसा कहा था कि आपकी जो कुल देवी है यहाँ गांव की, उनको प्रसाद किया जाए। अभी तक मेरे को मतलब काफ़ी चार घंटे हो गए अंदर गए हुए, नहीं मिल रही है बॉडी।
आए दिन बीकानेर के क्षेत्र में लगातार अपने आप ज़मीन नीचे जाने की घटना हम बार बार सुन रहे हैं, देख भी रहे हैं और मैं भी देख के आया हूँ। लगातार सात दिन में वो खड्डा लगातार नीचे जा रहा है। धारा एक लगा दी गई है, एक सौ इक्यावन में पाबंद किए गए हैं। अब एक गड्ढों की सीरीज लेके आ रहा हूं ताकि बीकानेर का प्रशासन जागे और ये क्यों हो रही है ऐसी घटना बार बार, इस पर भी लगाम लगे। एक आज ऐसे ही गांव में जिस गांव को बताया गया है कि सागर, महाराजा सागर के साठ हज़ार पुत्र हुआ करते थे और साठ हज़ार पुत्रों के द्वारा ये कुएं हैं जो खोदे गए हैं। ये तजीम का कुआं बताया जा रहा है, पीछे एक ऐसा ही कुआं गांव के बीच में है जो सागर का कुआं बताया जा रहा है। जब गोताखोर नीचे गए थे तो बताया जा रहा है कि वो नीचे पाताल में एक समंदर बना हुआ है। जो गांव है ये गांव बांगड़सर है और ये बांगड़सर समुद्र की सतह पर तैर रहा है। नीचे से अगर आप जाएंगे तो इसमें तांबे के बहुत बड़े खजाने बताए जा रहे हैं और बहुत सी ऐसी श्रवण मुद्राएं बताई जा रही है और नीचे पूरा का पूरा समंदर है। और ऐसी कुछ घटनाएं भी हुई है। और पूर्व सिंचाई मंत्री देवी सिंह भाटी का नाम उस वक्त काफ़ी चर्चा में आया था जब एक बॉडी को निकालने के लिए सागरी कुएं से काफ़ी भारी भरकम मोटरों का उपयोग किया गया और भाटी की दिलचस्पी के कारण एक ट्रांसफार्मर गाड़ी में लाया गया और पानी निकाला गया और उस पानी का बहाव इतना तेज़ था, पूरा गांव डूबने की कगार पे था। तब जाकर के ऐसी दीवारें पूरे गांव के चारों ओर बनाई गई ताकि पानी का बहाव है वो धीरे हो। राम जी है, हालांकि यहाँ ये राजनीतिक टॉपिक नहीं है, लेकिन सक यहाँ पर इनको बोलते हैं महाराज महाराज करके, तो चंपालाल जी हैं, तो इनसे हम जानकारी लेंगे। करणाराम जी, पहले तो ये बताओ कि आपका स्वागत है काफ़ी टाइम बाद में।
धन्यवाद धन्यवाद सुदेश जी, आपका welcome, आप हमारे बांगड़सर में आए हो।
ये इसका क्या रहस्य है, आप बता पाएंगे इस कुएं का क्या इसमें आत्मा रहती है, क्या है?
अब ऐसा कोई सिस्टम नहीं है, अपन कई लोग बताते हैं कि भाई इस कुओं के अंदर प्रेत आत्मा का वास हो सकता है।
हम्म।
कई लोगों की यहाँ इसमें आकर कुएं में गिरने से कई लोगों की मृत्यु भी हुई है, ऐसा कुछ लोग बता रहे हैं गांव के लोग।
अच्छा। कुआं कितना गहराई के अंदर है?
अब ये जिस समय इस गांव के अंदर पीने का पानी नहीं था, पेयजल का संकट था, उसी समय के अंदर गांव के लोगों ने आपसी सहयोग से इस कुएं को खुदवा कर पानी निकाला गया था।
हम्म।
गांव में वो पेयजल की आपूर्ति करते थे।
तजीम का कुआं क्यों बोला जाता है इसको?
तजीम का कुआं तो शायद इस गांव में कोई तजीम महिला थी, उनके नाम रखा गया, उसलिए ये बोलते हैं कि ये कुआं तजीमों का कुआं है।
हम्म। हम्म। अच्छा, गांव बसने से पहले ये कुएं थे?
गांव बसने से पहले जो एक गांव के बीचों बीच कुआं है, सागरी कुआं बोलते हैं उनको, वो कुआं गांव बसने से पहले ही था।
हम्म। और इन सागर के कुएं में और इस कुएं में दोनों में घटना हो चुकी है।
हाँ, सागर के कुएं में भी दो आदमियों की डेथ हो गई थी कुएं के अंदर गिरने से, एक आदमी की इसमें भी गिरने से डेथ हो गई।
पूर्व सिंचाई मंत्री देवी सिंह भाटी का नाम बड़ा आदरपूर्वक लिया जाता है जब भी इस घटना का जिक्र होता है।
देवी सिंह जी भाटी का इस कोलायत और बीकानेर ज़िले में हमेशा सहयोग रहा है। यहीं पीछे एक घटना हो गई थी जो इस, इस कुएं के अंदर गिर गया था कोई गांव का युवक। उस समय गांव के लोगों ने बहुत प्रयास किया, फिर भी सफलता नहीं मिली। तब इस कोलायत के वो तत्कालीन विधायक माननीय देवी सिंह जी भाटी ने मोटरें और मंगाकर पानी बाहर निकालने का काफ़ी काम किया था, तब जाकर के सफलता मिली थी।
हम्म।
उस डेड बॉडी को बाहर निकाला गया था।
आप मानते हो कन्नाराम जी आज के ज़माने में मतलब इसमें इस कुएं पे भूत रहते हैं?
अब देखो, मैं तो इस बात को मैं तो न तो पुष्टि करता हूँ, मैं अंधविश्वास को मानता भी नहीं हूँ।
हम्म। लेकिन ये लोगों का हाँ।
लोग कहते हैं, गांव के लोग कहते हैं भाई इसमें इसके अंदर रहती आत्मा रहती है, रहती प्रेत आत्मा रहती है।
हम्म। और इसी आत्मा से डर के ऊपर से बंद किया गया है।
बंद तो ये इसलिए करवाया गया था क्योंकि दो तीन गांव में घटनाएं हो गई थी, तब इस कुओं को बंद कराया था, गया था कि कोई युवक और कोई अन्य कोई पशु पक्षी भी इसके अंदर नहीं गिरे।
हाँ। लौटता हूँ आपके पास। चंपालाल जी, आप बताएंगे कि क्या आप भी आज के ज़माने में आ, ऐसे अंधविश्वास पर आ, बात करते हो, मतलब प्रेत आत्माएं रहती है कुएं में?
नहीं नहीं, ऐसी बात नहीं करते हैं, प्रेत आत्माएं नहीं रहती है।
हम्म। हम्म।
लेकिन ऐसी एक घटना तो अब मानसिकता के कारण भी हो सकती है, और जैसे चलते हुए कोई पशु पक्षी न गिरे इस वजह से इसको बंद करवाया गया है।
हम्म। कहते हैं कि रात को आवाज़ें भी आती है इसमें से काफ़ी भयंकर।
ऐसा सुनने में नहीं आया है, लेकिन हो सकता है किसी ने सुना हो तो, लेकिन हमने ऐसा नहीं सुना है गांव के अंदर।
हाँ। अच्छा, देवी सिंह भाटी का वो किस्सा याद है जब भाटी साहब ने वो मोटरें लगाई थी, और वो किस्सा याद है आपको? आप उस वक्त कितनी उम्र थी आपकी?
कुछ नहीं, चार साल पहले की बात ही है, उम्र तो सही थी, लेकिन उस समय क्या है कि भाटी साहब जी के आदेश से मोटरें भी मंगाई गई थी, तैराकों को भी पोखरण से भी बुलाया गया था यहाँ, और पोखरण के द्वारा वो तैराक आया था, उसी ने उस बॉडी को निकाला था यहाँ से।
हाँ। हम्म। हम्म। अच्छा, क्या वो वो भी किस्सा बड़ा दिलचस्प किस्सा है। पोखरण से जो आया था वो एक बार नीचे गया रस्सी के सहारे और फिर अंदर जाकर के उसने देखा कि कुछ चमक रहा है। उसने क्या बताया? नीचे पूरा बांगड़सर गांव में समंदर पे तैर रहा है।
हाँ, ऐसा ही बताया था कि भाई नीचे खोखली जगह है और काफ़ी पानी है और काफ़ी सुरंगें भी हो रखी है पानी के वेग के लिए।
हम्म। हम्म। हम्म।
अंदर से तेज़ी से पानी आ रहा है और इस बीच के कुएँ के, सागर के कुएँ से और तजिम के कुएँ से एक शाखा भी बताई गई है, एक दूसरे का पानी का मिलाप भी है।
अच्छा। और, और, और क्या बताया मतलब उन्होंने कुछ बताया कि अंदर कुछ ऐसी आत्माएं वात्माएं हैं या कुछ हो? एक एक किस्सा ये भी है कि जब वो अंदर गए थे तब वो बाहर निकल के आए और पूछा कि भाई यहाँ आपके मंदिर किस देवी का है, वो माता मुझे दिखाई दे रही है। फिर मंदिर पे प्रसाद चढ़ाया गया, उसके बाद में वो वापस गया। ये किस्सा कितना सच है?
हाँ, फ़कीर बाबा ने, उन्होंने जो तैराक थे उनका नाम तो पूरा पता नहीं है, उसके आगे फ़कीर लगाते हैं, पोकरण के हैं।
हम्म हम्म
उन्होंने ऐसा कहा था कि आपकी जो कुल देवी है यहाँ गांव की, उनको प्रसाद किया जाए। अभी तक मेरे को मतलब काफ़ी चार घंटे हो गए अंदर गए हुए, नहीं मिल रही है बॉडी।
हम्म
वो काफ़ी तैरते तैरते ट्राई किया उन्होंने, ट्राई करते करते वो एक समय प्रसाद करने के बाद में वो अंदर गए वापस, तो उनको बॉडी काफ़ी डुबकियाँ लगानी पड़ी।
हम्म
दो घंटे के बाद तक, छः घंटे काम चला था ऐसे, छः घंटे के बाद में बॉडी का पता चला।
हम्म। कहते हैं बांगड़सर गांव श्रापित गांव है, पहले के ज़माने में श्राप लगा हुआ है, यहाँ दस पंद्रह घर से ज़्यादा कोई बस नहीं सकता है। इसमें क्या सच्चाई है?
ऐसी कोई बात नहीं है। अभी गांव के अंदर करीब सौ घरों के आसपास में लोग निवास करते हैं।
हम्म
ये नहरी इलाका सिंचित क्षेत्र है, अधिकतर लोग है वो खेतों में रहते हैं, इसलिए गांव में लोगों का निवास कम कर रहे हैं।
हम्म। जब मैं इस गांव में घूम रहा था तो एक मेरे को एक युवा मिले, वो कह रहे थे कि इसके अंदर एक बाबा जी थे और बाबा जी ने एक बेरी और एक आ, हाँ वो घटना आपको याद है? हाँ हाँ।
हाँ, ऐसा सुनने में आ रहा है, जो हमारे बुज़ुर्ग है वो बातें करते हैं कि यहाँ जो संत लोगों की देई मानी गई है, यहाँ जो संत लोग विराजमान थे और उन्होंने गांव बसने से पहले ही एक जाल और खेजड़ी को एक साथ में मतलब कह रहे हैं कि लगाया था, वो आज भी गांव में मौजूद है,
हम्म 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 हम्म। आज भी मौजूद है।
आज भी वो मौजूद है और ये बताया जा रहा है गांव के द्वारा।
अच्छा, एक बार प्रश्न पूछना चाहूँगा, दो मिनट आपका समय और लूँगा। जैसे वो आपने बताया कि खेजड़ी और जाल दोनों एक साथ है, उसमें से एक अगर नहीं होता तो श्रापित गांव होता, वो तो दोनों साथ में है ऐसा बताया जा रहा है।
हाँ, दोनों साथ में है, ऐसा कोई श्रापित गांव नहीं बताया जा रहा है, लेकिन देवभूमि है, बढ़िया स्थान है और गांव उसी के बाद में ही बसा था हमारा।
हम्म। कहते हैं यहाँ पे कोई यज्ञ नहीं होता, कोई मतलब कोई भागवत कथा नहीं होती, काफ़ी अरसों बाद में अभी पिछले दिनों हुई थी।
नहीं, ऐसा तो कुछ नहीं है, लेकिन क्योंकि यहाँ अधिकतर जनसंख्या नहीं रहती है, इस वजह से कुछ नहीं हो सकता है।
हम्म
लेकिन वो मंदिर भी खूब है, मस्जिद भी हमारे यहाँ खूब है, सब जगह अपने अपने त्योहारों पे सब कुछ किया जाता है।
हम्म। आपसे अंतिम प्रश्न है, आपने सीधा बता दिया कि अंधविश्वास है, तो कहते हैं कि रात में यहाँ आवाज़ें आती है और रात जो किस कुएं पे बिताता है उसको ज़रूर यहाँ कुछ ना कुछ दिखाई देता है। अब वो कमेंट्स तय करेगी कि वो और लोगों का प्यार तय करेगा। अगर अपने पास चैलेंज आता है, और मैं हमेशा चैलेंज एक्सेप्ट करता हूँ, तो इस गांव की परमिशन से क्या यहाँ रात बिताई जा सकती है?
हाँ रात रुक सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं।
कोई ऐसी कोई बात नहीं है।
ऐसी ऐसी कोई बात नहीं है।
अगर ऐसा काम करें तो कम से कम गाँवों का जो लोगों का अंधविश्वास है वो तो दूर हो ही सकता है।
वो वो बिल्कुल बिल्कुल एक एक रात रुकोगे या विज़िट करोगे तो गाँव को लोगों को अंधविश्वास से मुक्ति मिलेगी।
हाँ। मुक्ति मिले, क्योंकि कहते हैं कि रात को लोग बच्चे हैं जो यहाँ बाइक लेके भी नहीं जाते इस रास्ते से।
हाँ बिल्कुल सही वैसे किसी ये इस कुएँ पे एक दो घटना होने के बाद लोगों में भय पैदा हो गया है।
भय पैदा हो गया है और ये गांव की छवि खराब कर रहा है।
बिल्कुल बिल्कुल।
जी, तो जल्द मिलते हैं एक नए एपिसोड के साथ। करणाराम जी और चंपालाल जी का बेहद शुक्रिया, बहुत बहुत आभार। बांगड़सर गांव वो गांव है जहां पर राजनीति का रे शब्द पैदा होता है। बांगड़सर वो गांव है जिससे बज्जू की पहचान होती है। बांगड़सर वो गांव है जिससे बीकानेर की पहचान होती है। यहाँ पे देवतुल्य देवियां भी निवास करती है। तो यहाँ पे प्रभु राम लल्ला के तरह रामदेव जी का मंदिर भी है, वो भी यहाँ साक्षात निवास करते हैं। यहाँ पर हर धर्म के लोग रहते हैं, हर जाति के लोग रहते हैं। आपस में इतना प्रेम है कि आप उसकी कल्पना भी नहीं कर सकते। आज बांगड़सर से आपको कैसा लगा? बहुत बहुत आभार, धन्यवाद, नमस्कार।